श्रीमद भागवत दशमसकंदा अथाई कशष्टितमोध्यायः श्रीशुक उवाच एकई कशष्टाह कुष्णस्य पुत्रांदश दशाबलाह अजीजनन्न नवमान पितुह सरवात्मसंपदा गृहादन पगंवीक्ष्य राज पुत्रियोच्युतं स्थितं प्रिष्ठं न्यमं सतस्वंस्वं नततत्त्व विदास्त्रियह चारवजकोषवदनायत बाहु नित्र सप्रेमहासरस वीक्षित वल्गु जल्पैही सम्मोहिता भगवतो नमनो विजेतुह स्वैर्विभ्रम समशकन्वनिता विभूम्नह स्मायाव लोक्कलवदर्शित भावहारि भ्रूमंडल प्रहित सौरत मंत्र शोंडईही पत्नियस्तुशोडश सहस्रमनंग बानेर यस्येंद्रियं विमतितुम् करणेर नशेकुहु इथ्थां रमापतिमवाप्यपतियु स्त्रियस्ता ब्रम्हादयोपिनविदुपद विव्यदियाम भेजुरमुदा विरतमेधितयानुराग हासावलोकनव संगमलाल साध्यम् प्रत्युद्गमासनवरारहन पादशवच तांबूल विश्रमन वीजन गंधमाल्येही केशप्रसारशयनस्नपनोपहारियर दासीशता अपिविभोर्विद धुस्मदास्यम् तासाउया दशपुत्राणां कृष्नस्त्रीनां पुरोधिताह अष्टव महिष्यस्तत्पुत्रान प्रद्युम् नादीन ग्रुणामिते चारुदेश्न सुदेश्नस्च चारुदेहस्च वीर्यवान सुचारुष्चारुगुप्तष्च भद्रचारुस्ततापरह चारुचंद्रोविचारुष्च चारुष्च दशमोहरेहे प्रद्युम्न प्रमुखाजातारुप्मिन्याम्नावमाह् पितुहूं भानुस् श्रीबानु प्रतिभानुष्य सत्य भामात्मजादश सांबस्वित्र पुरुजित्छत जित्च सहस्रजित्थ विजयश्चित्रकेतुष्य वसुमांद्र विड़क्रतुषू जांबवत्या सुताहिये ते सांबाध्या पित्रु सम्मताह वीरश्चंद्रोष्वसे नश्च चित्र गुर्वेगवान व्रुषः आमः शंकुर्वसु श्रीमान कुंतिर नाग्नजितेस्तुताह शुरुतह कविर व्रुषो वीरह सुबाहुर भद्र एकलह शांतिर्दर्षः पुर्णमासह कालिंद्यासो मकोवर प्रघोषो गात्रवानसिवो बलह प्रबल उर्ध्वगह मार्द्रियाह उत्रा महाशक्ति सह ओजो उपराजितह व्रुकोहर्षो निलो गृद्रो वर्धनो नाद एवच महाशः पावनोवन निर्मित्रविंदात्मजाक्षुधि संग्रामजित ब्रुहत्से नह शूर प्रहरणो रिजित्त जय सुभद्रो भद्राया वाम आयुष्यसत्यकह दिप्तिमाउंस ताम्रतप्ताद्या रोहिन्यास्तनय आहरेहे प्रद्युम्ना चानिरुद्धो भुद्रुक्मवत्याम महाबलह पुत्रयांतु रुक्मिनो राजन्नामना भोजकते पुरे एतेश पुत्र पुत्राश्य बभुव कोटिशों रुप मातरह कृष्ण जाता नाम सहस्राणी चशोडश राजोवाच कथम रुक्म्यरि पुत्राय प्रादादुहितरन युधि कृष्णेन परिभूतस्तम हंतुम रंध्रम प्रतीक्षते एतदाख्याहिमे विद्वन द्विशो वैवाहिकं मिथह अनागतमतीतंच वरतमानमतींद्रियं विप्रकृष्टं व्यवहितं सम्यक पश्यंतियोगिनह श्रीशुक उवाच वृतस्वयं वरे साक्षादनंगोंग युतस्तयाह राज्यस्वेतानिरिजित्य जहारै करतो युधि यद्यप्यनुस्मरन्वैरं र व्यतरद भागिनेयाय सुताम कुरुवन स्वसुप्रियं रुक्मिन्यास्तनयाउं राजन कृत वर्मसुतो बली उपये में विशालाक्षिम कन्याम चारुमतिंखिल दोहित्रायानिरुध्धाय पउत्रिम् रुक्म्यददाद्धरेहे रोचनाम बद्धवैरोपी जानन्न धर्मं तद्यवनं स्नेह पाशानु बंधनह तस्मिन अभ्युदय राजन रुक्मिनी रामकेशवव पुरं भोजकतं जग्मुहू सांब प्रद्युम्नकादयह तस्मिन निवृत्त उद्वाहे कालिंग प्रमुखांद्रुपह दृप्तास्ते रुक्मिनं प्रो चुर्बलमक्षेर्विनिर्जय अनक्षग्ण्यो ययम्राजन अपितद्व्यसनम्महत इत्युक्तो बलमाहूय तेनाक्षई रुक्मिय दीव्यत शतं सहस्रमयुतं रामस्तत्राददेपणं तंतू रुक्मिय जयत्तत्र कालिंग प्राहसद्बलं दंतान संदर्शयनुच चरिनाम्रुष्यत तद्धलायुधह ततो लक्षम रुक्म्य गृन्हाद गलहं तत्राजय द्बलह। जितवानह मित्याह रुक्मी कैतवमाश्रितह। मन्युनाक्षुभित श्रीमान समुद्र इवपरवनि जात्यारुनाक्षोति रुषा नियर्बुदं गलहमाददे। तंचापी जितवान्रामो धर्मेन चलमाश्रितह। रुक्मी जितं मयात्रे में वदन्तू प्राश्निका इती। तदाब्रविन भोवानि बले नैव जितो गलह। धर्मतो वचने नैव रुक्मी वदतिवै मृषा। तामना दृत्यवै दर्भो दुष्टराजन्य चोदितह। संकरशनम परिहसन बभाशे कालचो दितह। नैवाक्षको विदायूयम गोपालावन गोचरह। अक्षरि दिव्यंति राजानो बानेश्य नभवाद्रशह। रुक्मिनै वमधिक्षिप्तो राजभिष्चो पहासितह। कृद्ध परिगमुद्यम्य जगनेतं रुम्न संसदी। कलिंग राजम तरसागृही त्वादशमे पदे। दंतान पात यत कृद्धो योह सद विवृतैर्द्विजैही। अन्ये निर्भिन्न बाहूरू शिरसो रुदिरोक्षितह। राजानो दुद्रु वुर्भीता बलेन परिगार्दितह। निहते रुक्मिनी श्याले नाब्रवित साध्वसाधुवा। रुक्मिनी बलयो राजन स्नेह भंग भयाद्धरिह। ततो निरुद्धाउं सहसूर्ययावरं रथाउं समारोप्यययुकुषस्थलीम। रामादयो भोजकतादशारहा। सिद्धा खिलार्था मधुसूदनाश्रयह। इति श्रीमद भागवते महापुराणे पारमहोंस्यां सहितायां दशमसकंदे उत्तरार्दे। अनिरुद्ध विवाहे रुक्मी वधो नामैक शष्टितमो ध्यायह। श्री कृष्णार पनमस्तू।